तो यहां पर हम लोग कुछ LCM SCF के important questions हैं जिनका discussion करेंगे और LCM SCF पर एक ऐसा topic है आपका जो आपके जितने भी आपके exams है, government exams, वहाँ पर definitely हर बार आता है, जब से exam के starting वे तब से LCM SCF topic में question आता है, तो इसमें कई variety type of questions है जो हम लोग यहाँ पर discuss करेंगे और यह solutions आपके ल से practice करना है, जिस question में doubt रहेंगा, उसके solution को बार बार देखना है, हर एक question के clarity होना बहुच हो रही है, ठीक है, चलिए, तो पहले question स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पर हमको SCF निकालना है, SCF, इन तिनों का, तो यह मैंने class में question कराए हुआ है, जब भी decimal के question है, उनका SCF निक तो कितना हो जाएगा, 175, 560 और 700, इसका हमको निकालना है SCF, ठीक है, SCF निकालना है, तो देखिए, इसको सीधे cut करना start करेंगे, तो देखिए, आपका 2 से cut करने का, यहाँ पर जबरत नहीं सीधे पले आप 5 से cut कर लिए, तो 5 से cut किया कितना हो जाएगा, तो यह हो 5, यह 5 से cut कितना हो जाएगा, 112, यह 5 से cut कितना हो जाएगा, 140, 5 से 3 कठ हो जाएगा, सर्कल कर लिया, फिर आपने कहा कि यहाँ पर, यहाँ पर सीधे 7 से cut कर सकते हैं, तो starting में, क्यूंकि मैं एक को SCF निकालना है, तो मैं starting में try कर रहा हूँ, उन नमबर से cut करूं, जिससे स सब cut हो रहा है, 7 से cut किया 5 आ रहा है, इसको cut किया 7 से, तो यह आ जाएगा 1, और 42 आ जाएगा, तो 16 आ जाएगा, 7 से cut किया 20 आ जाएगा, तीनों cut हो है, सर्कल कर दो, अभी 5, 16, 20, अब कभी ऐसा नहीं होगा, कि जिससे मैं आगे continue cut करूं, तो तीनों cut हो, क्यूंकि मैं 2 से क्लास मताया था ना इससे तीनों कट हों तो SCF मतलब में को आंगी करने की जरुवती नहीं है मैं यहीं से छोड़ सकता हूं तो SCF कितना हो जाएगा 5 into 7 कितना 35 ठीक है बट हमारा Question दो था ही नहीं है हमारा Question दो Decimal था तो यहाँ पर आपने क्या किया था decimal के बाद 2 digit थी जब आपने digit उड़ा गया था तो आपको वही गलती सुदावनी है decimal के बाद 2 digit था जब आपने उड़ाय था तो 2 digit के बाद decimal को place कर दीजिये तो answer कितना आगए 0.35 तो s save के value हो गए 0.35 s save कितना हो गए 0.35 हाजी next question अब देखिए next question में आपका LCM निकालना है ये भी decimal वाले question है LCM निकालना है तो देखिए 3 2.7 0.09 तो maximum digit 2 है जब आपका decimal है maximum digit कितना है 2 अब क्या करना है आपको s save में 2 digit maintain करना है तो जब यहाँ लिखा 3 decimal 00 यहाँ पे 2.70 0 decimal अब देखिए यहाँ सब में 2 हो गई जैसे 2 हो गई यहाँ आप decimal उड़ा दो तो यहाँ पे हो जाएगा 300 यहाँ हो जाएगा 270 और यहाँ पे हो जाएगा 9 अब इसको solve करना है तो सबसे पहले देखिए आप cut करना start करेंगे सीधे आप 3 से cut करिए 3 से cut के कितना हो गया 100 यह हो गया 90 और यह हो गया आपका 3 चीक है इसके दगार आप 3 से cut करेंगे तो यह तो 100 का 100 ही रहेगा कटनी होगा यह आपका 30 हो600 ओ यह है और फिर से कट करेंगे तो यह हो जाएंगा आपpentल्ड का100 इतना होता है 100 तो आपको 100 किसी चीज मुल्टिप्लाइ करना दो जिरो लगाना है इन ती नों मुल्टिप्लाइ कितना हो जागा तो 3 नाइन टो 3 कितना 27 तो 2700 हो गया लेकिन ये तो आपका अंसर इसका आ रहा है न इसका और क financier निकालना है तो डेसेवल के बाद दो डेशिता को प्लेस कर दो तो यहां डेसमन प्लेस कर जिये ट्वंटी सेवन व फ्ञाइन हो एश सकते हैं आफका इंगरिवेशु में दिया को कर दो SCF given day जब भी आपका SCF given day आपको numbers निकालने है ठीक है आप सीधे क्या करोगे SCF से इन ratio को multiply करते है जो number आता जाएगा तो पहला number क्या हो जाएगा 1 into 12 12 हो गया पहला number दूसरा number क्या हो जाएगा 2 into 12 24 हो जाएगा तीसरा number क्या हो जाएगा 3 into 12 36 हो जाएगा तो आपका ये D option correct हो गया now next question lowest coin multiple पोच रहा है it means कि LCM पोच रहा है 24 36 40 इन तीनों का LCM क्या हो जाएगा इन तीनों का LCM क्या हो जाएगा 2 से cut क्या 12 2 से cut क्या 18 2 से cut क्या 20 then 2 से cut क्या 6 9 10 फिर 2 से cut क्या तो 3 9 5 3 से cut क्या 1 3 5 3 से cut क्या आपका 1 1 5 5 से cut क्या 1 1 1 तो सबसे पहले तो दिखिए 5 और 2 5 और 2 मिलके कितना बन गया 10 5 2 मिलके कितना बन गया 10 अब बागी तो numerator का वो निकालो तो SCF पूचा है numerator का SCF निकालना है तो SCF आप ACE यह मैच कर रहा है SCF आप ACE यह भी मैच कर रहा है और denominator का जश्ट उल्टा निकालो जश्ट उल्टा तो LCM आप BDF तो यहाँ पर LCM आप BDF यह सही है तो B option आपका correct हो गया उसी basis देखें नीचे वाला question भी है उसी formula basis पे तो SCF निकालना है तो उपर का SCF तो SCF आप 2,8,64,10 आप आउन में LCM आप 3,9,81,27 तो उपर वाले का SCF निकालना है तो SCF 2,8,64,10 का SCF निकालना है 2 से cut किया 1,4,32,5 2 से subcut हो रहे हैं सर्कल कर दो अब आपको next आगे बढ़ने के जरूत ही नहीं है SCF में क्योंकि SCF निकालना है तो आपको वो ढूड़ना है जिसमें subcut हैं सर्कल करो एक बार 1 आगया सर्कल हो गए नहीं उसका SCF कितना आगया 2 अब LCM कितना आ जाएगा तो देखो 3,9,81,27 इसका LCM कितना हो जाएगा 3 से काटा 1 एक टा 3 एक टा 27 एक टा 9 फिर 3 से काटा 1,1,93 फिर 3 से काटा 1,1,31 फिर 3 से काटा 1,1,1,1 3 इंटो 3,9,9,3,27,2,3 कितना 81 तो 2 बाई 81 भी करेक्ट है भी करेक्ट है जी नेक्स्ट पर्सन SCF, Highest Con Factor SCF तो 36,84 SCF क्या होगा तो 4 से काटा 9,21 चीक है दोनों काट रहे हैं सरकर कर लो 3 से काटा 3,7 दोनों काट रहे हैं सरकर कर लो आँगे करने के जबत भी नहीं कि उठी से काट होगे, यह कटेगा, यह नहीं कटेगा, 7 से काट होगे, तो यह कट जाएगा, यह नहीं कटेगा, तो ऐसा नहीं होगा कि दोनों कटे हैं, तो जबूँँए है, 4 to 3 कितना होगा, 12 to 12 आपका correct answer है, इसका निकालना है आपको SCF तो दिखिए कैसे SCF इसका निकालेंगे तो इसके मैं आपको दो तरीके बताता हूँ पहला तरीका तो इसका आपका है इसको आप अगर डिवाइट करके से निकालेंगे काफी जार डिफकर्ट हो जाएगा तो पहला तरीका इसका ये होता है कि आप क्या करें डिविजर मैठर बोलते हैं कि पहले नमबर से आपको क्या करना है दूसरे नमबर को डिवाइट करो तो आप 204 से इसको डिवाइट करेंगे तो माली जी ये 5 ताम कितना आ जा रहा है 20 10 मा FE टना बचेंगा तो यह हो गया 170 जितना आ रहा है इससे आप 204 को डिवाइट करेंगे तो जतना आपका रिमिंडर आ रहा है उससे ऊपर वाली नमबर को डिवाइट करना होता है तो 1 टाइम में कितना हो गया 170 कितना बचा है 34 अब ज़े चेक करना है कि यह जो remainder 5 से बचा 34 क्या इससे यह number divisible है चीक है तो देखो 34 से आप चेक करो कि 170 बिल्कुल divide जाएगा तो यह 5 time में कितना आ जाएगा 170 तो हाँ divisible है remainder 0 आ रहा है फिर चेक करिए क्या 34 से 204 divisible है 34 से आप चेक करिए तो 6 time में कितना हो जाता है 24 तो 4 2 करिए और 6 18 plus 2 कितना 204 तो आपका 204 भी divisible है अब चेक करना है 1190 divisible है अगर सारे divisible हो जाएगे 34 आपका हो जाएगा SCF तो 1190 चेक करना है तो देखिए आपका 34 से 3 time में कितना हो जाएगा 12 1 करिए और 3 into 3 9 plus 1 0 1 0 2 हो गया माइनस किया 9 में टू गया 7 170 तो 170 कितनी माँ जाएगा 5 time में 170 तो ये भी कट हो रहा है अगर ये last number कट हो गया 34 हो जाएगा आपका SCF 1445 तो ये देखिए 4 time में कितना हो जाएगा 16 1 करिए और 4 into 3 12 plus 1 कितना 13 136 माइस किया 85 बस यहीं पर दिक्कत आ गई 2 time में 68 remainder आपका आ रहा है 17 मतलब ये कट नहीं हो रहा है अगर सारे कट हो जाते तो क्या होता आपका 34 हो जाता आपका SCF SCF सोरी कट नहीं हो रहा है तो बचा 17 अब 17 से आपको चेक करना है तो 17 से चेकन जरूत नहीं है 17 से आपके सारे कट होंगे और 17 हो जाएगा SCF ठीक है तो ये होता है SCF निकालने का division method मतलब कि आप पहले से दूसरे को divide करोगे जो remainder आएगा उस remainder से चेक करो सारे divide हो रहे हैं का नहीं हो रहे हैं जैसे 34 से सारे divide हो रहे हैं का नहीं हो रहे हैं remainder कितना है 17 से तो 17 से चेक करना है वो definitely होगा क्यों 17 को prime number होता है ये और further और define नहीं हो पाएगा तो ये ही आपका answer हो जाएगा तो ये division method है चीक है clear अब मैं एक matrix में और बताता हूँ एक matrix में और बताता हूँ वो भी कमाल का method है उससे आपका answer और जल्दी आएगा इसको बोलते है subtraction method करना क्या idea 204 1190 1445 इन तीनों में subtract करना है आपस में ठीक है तो इन दोनों को subtract करो कितना आ रहा है इन दोनों subtract करो कितना आ रहा है तो देखो 10 में 4 गया 6 ठीक है अब ये बचा 8, 8 में 0 के कितना 8 में 0 के कितना 8 11 में 2 गया कितना 9 तो 986 आ रहा है इन दोनों subtract करो कितना आएगा तो 5 में 0 गया 5 ठीक है 14 में 9 गया कितना 14 में 9 गया आपका 5 ठीक है इसके बाद आपका ये 3 में बन गया कितना 2 तो 2 कितना आ रहा है 250 5 आ रहा है अगर आप फाइनली इन दोनों के difference करेंगे कितना हो जाएगा तो 5 में 4 गया आपका 1 4 में 0 गया 4 और 14 टो गया 12 तो हो रहा है 12, 12, 41 तो यहां पर तीनों में minimum कितना है 255 minimum कितना है 255 तो आपको क्या करना है 255 के factor करना है Factor मतलब किसके number से 255 आपका divide हो गा के लिए तो आपको finally दिखा है कि 5 से थो divide हो गई हो गा तो 5 से divide करने कितना हो 51 तो 51 तो 51 आपका 3 से divide हो तो कितना आपका 17 तो यह 3 नबर के multiply हो रहा है कि आपका 255 तीन नमर multiply कितना हो रहा है 255 था कि अब इन में से आपका answer होता है इन में से आपका अंसर होता है तो या आपको clearly समझ में आ रहा है कि आपका 17 यहाँ पर बन रहा है और इन option में 17 बन रहा है तो यह आपका correct हो जाएगा तो यह होता है आपका subtraction method कि आपको subtract करना है उन में सो जो minimum होगा minimum number होगा सब्सक्राइब करने पर क्या हुआ यह minimum number था उस minimum number तो कभी कभी आपका minimum number ही answer हो जाता है या उन में से कोई एक factor होगा वो answer हो जाएगा यह SCF का बड़े numbers होते हैं तो SCF का method होता है जब बड़े numbers होता है ना नेक्स्क्राइब क्या होते हैं ऐसे नंबर जिनका common factor aq that is 1 ऐसे नंबर जिनका कोई आपस में और ड्रीज बन लाओ जाए 16 और 62 देखो 2 से दोनों कट रहे हैं तो से दोनों कट रहे हैं तो co-pr नहीं होगा 2135 देखो 7 से दोनों कट रहे हैं को परन नहीं होगा 2392 तो यह 234 time 92 co-pr नहीं होगा 1825 तो कोई बिएसा नंबर नहीं बन किलावज इससे दोनों कट रहे हैं तो ही co-pr ng number हों chopped और मैंने क्लास में बताया हुआ है कि co prime number का scf कितना होता है co prime number का scf कितना होता है scf that is 1 हाँ जी तो इस type के question दो क्लास में बहुत कराया थे आपको छीक है इनकी sort trick बताया थी याद है तो LCM क्या करना है sort trick क्याती इन दोनों का LCM निकालो तो 3 और 4 का LCM कितना 12 अब आपको यह तो यह तो sort trick बाले LC यहता है na final LCM निकालना है final LCM तो क्या करना है इन दोनों का LCM आए 12 उसमें यह scf का multiply कर दो direct answer LCM कितना होता है 48 ठीक है तो इक क्लास में question कराया हुए थे तो इस video में मैं 10 question discuss कर रहा हूँ next video मैं आपको further और remaining question 13 question discuss करके video complete करूंगा ठीक है thank you so much for our time thank you all of you